किसान भाइयों नमस्कार। आज आप लोगों को बताएंगे ऐसी तीन किस्में जो आप पछेती बुआई गेहूं की कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं। किसान भाइयों ये जो हम तीन आप लोगों को किस्में बताएंगे बहुत ही अच्छी और बहुत ही आप लेट बुआई इसकी भी कर सकते हैं और जो ये इसका पैदावार है वो बहुत ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन जिस तरह से आप लोगों को अगेती किस्में देती हैं उसी हिसाब से आप लोगों को ये पछेती भी किस्में देंगी। तो किसान भाइयों वीडियो को अगर देख रहे हैं हमारे तो वीडियो को लाइक कर दें, अगर चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। किसान भाइयों सबसे पहले हम बात कर लेंगे श्री राम की दो सौ बहत्तर जो किसान भाइयों आती है ये ये बहुत ही अच्छी किस्म है। इसकी बुआई आप पाँच दिसंबर तक कर सकते हैं। और इसकी जो हम पौधे की लंबाई की बात करें किसान भाइयों तो सौ सेंटीमीटर का पौधा होता है और ये का इसका जो तना होता है बहुत ही मजबूत होता है और इसके जो पकने का पूरा समय जो ये फसल लेती है वो 140 से 145 दिन में पककर तैयार हो जाती है। और किसान भाई इसकी बुआई के समय जो हम बीज की मात्रा प्रति एकड़ में लेते हैं उसको 40 से 45 किलोग्राम आप ले लीजिए और पूरे एक एकड़ में इसकी बुआई कर दें। किसान भाई सिंचाई की बात करें तो पाँच से छः सिंचाई देनी पड़ेगी और इसी छः सिंचाई में आप लोगों की फसल पककर तैयार हो जाएगी। और रोग की किसान भाइयों बात करें तो पीला रतुआ रोग और भूरा रतुआ रोग को सहनशील ये किस्म बनाई गई है। किसान भाइयों इसकी चपाती भी बहुत अच्छी बनती हैं। और किसान भाई पैदावार की बात करें तो पैंसठ से सत्तर कुंटल प्रति हेक्टेयर में आपको उत्पादन देगी। किसान भाइयों दूसरी हमारी है किस्म जो पी बी डब्ल्यू पाँच सौ पचास, इसकी किसान भाइयों आप बुआई पच्चीस नवंबर से दस दिसंबर तक बुआई कर सकती हैं। और इसकी पौधे की हाइट की बात करें तो किसान भाइयों छियासी सेंटीमीटर का पौधा होता बहुत ही छोटा होता है, इसका तना बहुत मजबूत होता है जिससे कि ये फसल गिरती नहीं है। किसान भाइयों विशेष ध्यान देना कि आपकी जब फसल गिरेगी नहीं तो आपका जो तन दाना का भराव है वो भी अच्छा होगा और आपका दाना जो वो पिचकेगा नहीं, पूरा आप लोगों को दाना का भराव मिलेगा। किसान भाइयों तना बहुत ही मजबूत होता है, मात्र 135 से 140 दिन में ये फसल पककर तैयार हो जाती है। और जो बुआई के समय किसान भाइयों बीज की मात्रा आपको लेनी है वो 45 किलोग्राम आपको लेना है प्रति एकड़ में। रोग की बात करें किसान भाइयों तो सभी रोगों में बहुत ही सहनशीलता बनाई गई है इसमें किस्म में। और पैदावार की बात करें तो 50 से पैंसठ कुंटल तक आपको प्रति हेक्टेयर में उत्पादन देने वाली ये किस्म है किसान भाइयों। किसान भाइयों तीसरी जो हमारी किस्म है एच डी अट्ठाईस इक्यावन, बहुत ही अच्छी किसान भाइयों ये है। इसकी बुआई आप 10 दिसंबर से 15 दिसंबर तक कर सकते हैं। और ये जो फसल हमारी पककर तैयार हो जाएगी मात्र 130 से 140 दिन में फसल पककर तैयार हो जाएगी। और आप लोगों को सिंचाई मात्र आपको इसमें चार से पाँच ही सिंचाई करने पर आप लोगों को ये फसल पक जाएगी। और बुआई के समय जो बीज दर आपको लेनी है प्रति एकड़ में 40 से 45 किलोग्राम आप इसकी बीज की मात्रा ले लें। किसान भाइयों, आप पैदावार की बात करें किसान भाइयों तो साठ से सत्तर कुंटल प्रति हेक्टेयर में आप लोगों को उत्पादन देने वाले हैं। अगर किसान भाइयों पछेती बुआई आप लोग करना चाहते हैं तो इन्हीं तीन किस्मों में से आप बुआई करें, आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन देगा और कम ही समय में और कम ही पानी में आप लोगों को फसल पककर तैयार हो जाएगी। तो किसान भाइयों, वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दें।